हाय फ्रेंड, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? आई होप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे। हम भी बहुत अच्छे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। Welcome to my new blog. तो स्वागत है एक बार फिर से आपका हमारे ब्लॉग में। तो कपड़े धोए थे मैंने, काफ़ी सारे कपड़े धोए थे, तो सानिया को बिठा दिया है तय करने के लिए, कपड़े फोल्ड कर दो। और ये दोनों बहन भाई बातें कर रहे थे, तो मैंने इन्हें काम दे दिया कि बातें तो बना ही रहे हो, चलो ये थोड़ा सा काम कर लो। तो आज ना पता नहीं दोनों बहन भाई कभी आपको आज ये लग रहा होगा कि कितना मतलब कितना प्यार है, प्यार तो है ही, लेकिन कभी ये लगता होगा कि कभी ये लड़ते नहीं हैं, लेकिन ऐसा नहीं है बिल्कुल भी। जब ये लड़ते हैं ना तो ऐसे हो जाते हैं कि जैसे कि इनमें इन दोनों से बड़ा आपस में कोई दुश्मन नहीं है, ऐसे लड़ जाते हैं। लेकिन कभी-कभी ना बस थोड़ी देर के लिए ही लड़ते हैं, ज़्यादा नहीं है, थोड़ी देर बाद ही इतना ज़्यादा लड़ते हैं और थोड़ी देर बाद ही एक हो जाते हैं। लेकिन आज ना कुछ ज़्यादा ही पर्सनल बातें इनकी हो रही हैं, बहुत हंस हंस के पता नहीं किस टाइप की, बस इसको स्कूल की टीचर की बातें कर रहे हैं, जैसे कि कोई टीचर है वो अच्छा है, वो अच्छा नहीं है, और वो वाला हाउस जिता दिया, ये सब ये स्कूल की ही बातें चल रही हैं इनकी। लेकिन काफ़ी ऐसा बातें कर रहे थे कितने दिन के बाद ये मिले हैं, बहुत दूर दूर रहते हैं, तो आज अपनी अपनी बातें आपस में शेयर हो रही हैं। अच्छा लगता है देखकर। लेकिन देखो बहन भाई तो सभी लड़ते हैं, कोई घर में ऐसा नहीं है कि जो बहन भाई हों आपस में वो ना लड़ें। हम भी लड़ते थे, छोटे थे, तो इसलिए जो सब बच्चे लड़ते हैं। लेकिन ये लड़कर एक हो जाना, ये हर बहन भाई का वो होता है कि लड़ो और फिर एक थोड़ी देर बाद ही एक हो, ज़्यादा देर मतलब अलग-अलग नहीं रह सकते बहन भाई। तो बस अब ये लड़ जो है दोनों आपस में बातें कर रहे हैं। मैंने कपड़े का काम इसे दे दिया था सानिया को कि बातें तो बना ही रहे हो, चलो कपड़े भी तय कर लो। और मैं भी अपना किचन में काम कर रही थी और मुझे कुछ समझ में नहीं आया। मैंने काफ़ी देर तक किचन में खड़े होकर सुना धीरे धीरे क्या बातें कर रहे हैं, लेकिन कुछ पंखा या कूलर कुछ चल रहा था तो मुझे कुछ समझ में नहीं आया कि इनकी बातें क्या हो रही हैं। तो चलो कोई बात नहीं, मैंने कहा इन्हें बातें करने दो और मैं तब तक अपना किचन में काम कर लेती हूँ। तो मुझे आना आज बनाने थे चिकन और चावल, क्योंकि इसके पापा को बहुत ज़्यादा पसंद है चिकन और चावल। तो इन्होंने बताया था कि चिकन और चावल आज बना लेना। तो सबसे पहले ना मैं सारे बर्तन इकट्ठे करके वो जो सारे बर्तन वॉश कर दूँगी, किचन को खाली कर दूँगी, जो चाय के थे और लंच के थे दोपहर के, तो वही बर्तन सारे इकट्ठे करूँगी, पहले इन्हें धोऊँगी और उसके बाद ही मैं लगूँगी किचन में काम करने के लिए। और ये ना अब अपनी बहन से बातें करके अब झिक गया, अब आ गया मेरे पास, मेरे कंधे पे सर रखेगा और बस कुछ ना कुछ जो बोलता रहेगा। अब वहाँ से आ गया। इसका ना इसकी ना आदत है, इसे मैं कितना भी डांट लूँ, कितना भी फटकार लूँ, लेकिन इसे ना आदत है मेरे से चिपकने की। आ, कभी आएगा इधर से कंधे पे सर रखेगा, उधर कंधे पे सर रखेगा, डांट का भी ना कोई असर नहीं होता इसे, बस ये जो इसे करना है ना बार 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 चिपकता ही रहेगा। तो चलो जी मैंने सारे बर्तन भी धो दिए हैं। सारे बर्तन धो के और सारे बर्तन ना मैं लगा भी दूँगी, ताकि टोकरी में रखे हैंगे तो किचन ऐसी लगेगी भरी भरी सी। तो इसीलिए सबसे पहले मैं सारे बर्तन धो के लगा दूँगी। पूरी किचन को ना क्लीन करने के बाद ही मैं खाना बनाने के लिए रखती हूँ, क्योंकि किचन तो मेरी छोटी है एक तो, अगर मैं ऐसे ही खाना बनाने लग जाऊँ तो मुझे ना अच्छा बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता, मेरा हाथ ही नहीं चलता है।
कि इधर भी सामान, उधर भी सामान। तो सबसे पहले मेरा यही वो होता है कि सबसे पहले मैं पूरी किचन को क्लीन कर लूँ, ये काउंटर टॉप को इस तरह से क्लीन कर लूँगी, सारे बर्तन धो के लगा दूँगी, पूरी गैस को भी साफ़ करूँगी, तो तभी मुझे लगेगा कि हाँ अच्छा अच्छा लग रहा है। मतलब किचन अगर साफ़ हो तो खाना बनाने में अच्छा लगता है। बर्तन इधर पड़े हैं, उधर पड़े हैं, पूरी सिंक भरी हुई है या गैस पर रखा है कुछ, पूरी सेल्फ पे कुछ ना कुछ रखा हुआ है, तो मेरा ना बिल्कुल भी मन नहीं लगता काम करने में। कढ़ाई में तेल रखा हुआ था, कुछ बनाया था शायद, तो ये तेल भी बॉटल में डाल दूँगी, कढ़ाई को भी धोकर रख दूँगी और ये वाली बॉटल को भी धो दूँगी, क्योंकि दो तीन बार, दो तीन बार तो सुबह में शाम तक तेल का यूज़ होता ही है। सुबह दोपहर शाम में कुछ भी बनाओ तो बॉटल पे लग जाते हैं दाग, तो इससे अच्छा है हल्का सा साबुन लगा के और धो के कपड़े से पोंछ के इसे भी रख दूँगी, तो ये भी साफ़ हो जाएगी। कोई भी चीज़ चीज़ हो, किचन चमकती हुई हो तो बहुत अच्छा जो है लगता है कि हाँ भाई खाना बनाने में या कुछ भी काम करने में अच्छा लगता है। किचन एक ऐसी चीज़ है, गंदी बिल्कुल भी नहीं रखनी चाहिए। तो सारी किचन को भी कर दिया था और गैस पर भी कपड़ा लगा दिया है अच्छी तरह से, तभी लगूंगी खाना बनाने के लिए। तो पूरी किचन ना मेरी अब साफ़ हो गई है और अब लग जाते हैं खाना बनाने की तैयारी में। थोड़ा सा लाइटर पे भी कपड़ा मार लेते हैं, जैसे कि मैंने बताया सारी चीज़ें ही साफ़ करनी होती हैं। और अब लगता, लग जाते हैं खाना बनाने के लिए। तो प्याज ले ली है और मिक्सी का जार निकाल लिया, लहसुन भी ले लिया कटोरी में। अभी मुझे क्या करना है, लहसुन और प्याज को ना मैं पीस लूँगी। वैसे तो मैं बनाती हूँ ब्राउन करके प्याज, दही में मिक्स करके बाद में मिलाती हूँ तो वो कोरमा टाइप का हो जाता है। लेकिन इन्होंने बोला था कि चावल के साथ बनाना है, बिल्कुल जो है एकदम से पतला सा शोरबे वाला। तो बस मैं लहसुन और प्याज को ना पीस के बस सिंपल तरीके से बनाऊँगी, इसमें कोई दही वगैरह कुछ भी नहीं ऐड करूँगी, टमाटर टमाटर बस जैसे कि सब्जी बनाते हैं ना सिंपल तरीके से, बस खड़ा गरम मसाला डाल के वैसे ही भून दूँगी। तो लहसुन प्याज को ना पीस लिया है और पीसने के बाद सबसे पहले मैं चावल भिगो देती हूँ, क्योंकि चावल भी मेरे आधा घंटे भीगेंगे। तो तब तक मैं चिकन का जो काम करूँगी तब तक मेरे चावल भी भीग जाएंगे। आधा कच्चे चावल हैं तो आधा घंटा ही बस, अब ज़्यादा नहीं भिगोऊँगी, आधा घंटे भिगोऊँगी इन्हें। एक कटोरी चावल मैंने बनाए थे, तीन बार में करके निकाल लिए हैं थोड़े थोड़े करके, लेकिन अगर सारे को मिक्स करोगे तो एक ही कटोरी चावल है ये। तो इन्हें दो तीन बार करके मैं धो लूँगी अच्छे से और पानी डाल के रख दूँगी। और चिकन को ना मैंने पहले ही धो के रख दिया था भगोने में, अब इसे टोकरी में निकाल के रख देती हूँ ताकि इसका पानी जो है ना वो निकल जाए। और गैस को चला दिया है, रख दिया है भगोने में, बनाऊँगी मैं चिकन। और तेल में ही बनाऊँगी, सरसों के तेल में ही, कि जब ज़्यादातर ना मैं चीज़ें जो बनाती हूँ अपने यूज़ के लिए सरसों के तेल में ही बनाती हूँ। और खिड़की खोलना भूल गई थी, तो जब ये तेल पका, इसका धुआं निकला, तो मुझे जब ज़्यादा आया कि खिड़की नहीं खुली है। और वैसे तो एडजस्ट फ़ैन चल रहा था, लेकिन फिर भी खिड़की खोलना ज़रूरी होता है, धुआं जल्दी से निकल जाता है।
तो सरसों के तेल में ही बना दिया था। मैं रिफाइंड जब लेकर आती हूँ, जब कोई मेहमान वगैरह आता है तो ज़्यादातर जब भी मैं यूज़ करती हूँ रिफाइंड को, वरना जो डेली यूज़ में बनाते हैं तो सरसों के तेल में ही बनाती हूँ मैं। रिफाइंड का यूज़ बहुत कम करती हूँ। ऐसा नहीं है मैं लेकर नहीं आती हूँ, लेकर आती हूँ एक पैकेट राशन के साथ में, लेकिन कभी कभी जो है ज़रूरत पड़ जाती है। जैसे कि अभी मैं चावल बनाऊँगी तो मैं रिफाइंड में ही बनाऊँगी चावल। तो बस तेल गरम हो गया था, उसमें से बस वो गरम मसाला डाल के खड़ा और चिकन को फ्राई कर दिया, ऊपर से डाल दिए सारे मसाले, हल्दी डलती नहीं है, लहसुन जो ये डलेगा बस धनिया, लाल मिर्च, नमक, तीन चार चीज़ डलेंगी, हल्का सा गरम मसाला फ्लेवर के लिए जो मैं जो खुशबू आ जाए उसके लिए मैं बाद में ऐड करूँगी, वरना ज़्यादा गरम मसाला मैं नहीं डालती हूँ। और खाना बना ही रही थी तब तक ये, तब तक ये भी आ गए थे। तो इस तरह से मेरा ये चिकन भी भुन के हो गया रेडी। इसमें डालूँगी पानी तो हल्का सा पानी वाला हो जाएगा, बस पानी डाल के उबाल दूँगी और इधर छोंक देती हूँ चावल। चावल मैं रिफाइंड में ही चौकूँगी, थोड़ा सा रिफाइंड डाल दूँगी और खड़ा गर्म मसाला डाल दूँगी। मुझे किसी ने बताया था कि मैंने किसी से पूछा था, जैसे कि मैं डॉक्टर के यहाँ जा रही थी, मेरे जो सर्वाइकल था, तो मैं डॉक्टर को बोल रही थी कि पानी में उबाल के जो पसा के चावल, वो मुझे चावल के लिए उन्होंने मना करा था, तो मैंने कहा था कि मैं चावल पसा के बनाती हूँ तो वो नुकसान नहीं देते। तो उन्होंने कहा वो भी नुकसान देते हैं, अगर तुम चावल छोंक कर बनाओगे, दो तीन काली मिर्च डाल के एक दो लौंग डाल दोगे तो, तो उसका जो फ्लेवर होता है ना, वो चावल की जो बादी होती है या जो नुकसान देने वाला वो होता है ना, उसमें उसको उसका दप मार देता है। तो चावल को जो है तड़का लगा दो, काली मिर्च लौंग में बहुत ज़्यादा वो होती है, गर्म होता है मसाला, तो इसकी वजह से ना वो नुकसान नहीं देते हैं। तो जब से मैं उबाल कर चावल नहीं बनाती हूँ, पहले मैं उबाल कर पसा कर बनाती थी, अब मैं ऐसा ही करती हूँ, दो तीन काली मिर्च डाल देती हूँ, दो लौंग डाल देती हूँ, एक बड़ी इलायची, ये खड़ा गर्म मसाला डाल के और बस तड़का लगा दिया। एक कटोरी चावल थे तो मैंने दो कटोरी थोड़ा ज़्यादा पानी डाल दिया है बस, और पानी उबल जाएगा। और इसी के साथ में ना नमक डाल के भी इसी के साथ डाल दूँगी चावल भी। ये चावल डाल के एक उबाल आएगा और गैस की फ्लेम कर दूँगी लो, तो बस ऐसे ही दम पे चावल आ जाएंगे। कच्चे चावल है, बहुत अच्छे बनते हैं। तो बस चावल बना दूँगी और रोटियाँ बनेंगी नहीं, क्योंकि जब चावल बनते हैं तो बच्चे और मैं तो चावल ही खाएंगे, इसके पापा खाते हैं एक या दो रोटी, वो मैं डालूँगी बाद में। और मैंने ना कोल्ड कॉफ़ी बच्चों को पहले ही बनाकर दे दी थी और अपने और इनके लिए कोल्ड कॉफ़ी मैंने फ्रिज में रख दी थी बना के कि ये आएंगे तो फिर मैं इन्हें दे दूँगी। तो मैंने भी नहीं पी थी, बच्चों को दिया था बस। और अब मैं इनके साथ इंजॉय करूँगी कोल्ड कॉफ़ी। तब तक मेरा जो खाना भी रेडी हो जाएगा। तो बस दो रोटियाँ डालनी हैं तो वो मैं डाल दूँगी, पहले इन्हें कोल्ड कॉफ़ी दे देती हूँ और मैं भी पी लेती हूँ। तो बस इसी के साथ वीडियो का भी एंड करती हूँ। वीडियो कैसा लगा बताना ज़रूर, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर देना। अल्लाह हाफिज़।